हाय गाइस, जैसा कि हम देख रहे हैं मल्टीप्लेक्स का ये प्रोजेक्शन रूम है और इसी प्रोजेक्शन रूम के अंदर से हम सिनेमा हॉल को देखेंगे। ये स्क्रीन जो सामने हमें दिख रही है, इसके लेफ़्ट और राइट साइड में ये सराउंड स्पीकर हम देख रहे हैं। ऊपर में हमें जिप्सम की शीट दिख रही है। ये प्रोजेक्टर है यहाँ पे रखा हुआ। इसी प्रोजेक्टर से हम मूवी प्ले करते हैं। ये फोर के प्रोजेक्टर है, इसका ये लेंस है। इस लेंस के थ्रू पूरा लाइट स्क्रीन के ऊपर आ रहा है। ये फोर के प्रोजेक्टर है। इस फोर के प्रोजेक्टर का ये मदरबोर्ड वाला एरिया है। हाँ, इसमें कुछ कनेक्शन अगर हमें देने हैं तो हम यहाँ से मदरबोर्ड को इनपुट देते हैं, पेन ड्राइव या कुछ। इसको लगने वाला सप्लाई ये थ्री फेज सप्लाई होता है और यहीं से हम थ्री फेज सप्लाई प्रोजेक्टर को देते हैं। इस प्रोजेक्टर का ये असेंबली एरिया है। लेंस की असेंबली पूरी यहाँ पे होती है। इस लेंस के आगे जो होल होता है उसे पोर्ट होल कहते हैं। इसके ऊपर एक ग्लास लगा होता है जो डस्ट नहीं आने देता है लेंस के ऊपर। ये प्रोजेक्टर की हीट जो लैंप के थ्रू जनरेट होती है, उस हीट को निकालने के लिए जो पाइप लगा होता है उसे एग्जॉस्ट सिस्टम कहते हैं। इसी एग्जॉस्ट से पूरी हीट जो होती है प्रोजेक्शन रूम के बाहर निकालने के काम में आती है। यह प्रोजेक्टर का बैक साइड है जिसमें लैंप का रिफ्लेक्टर लगा होता है अंदर साइड में।